हाई फ्रेंड्स आप सभीका स्वागत है मेरे यूट्व चैनल है स्टेक की रेन में आप सभी को पता है कि हमारे न्यूगर का फरनीचर का काम चालो है उसका प्रोग्रेस के प्रकार हो रहा है वह मैं अपके साथ शेयर कर रहे हूं अपने पिछले वाले वीडियो नहीं देख अपने यूल दीखा दिया है क्या क्या प्रोग्रेस हुआ है तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में क्या क्या में न Nearly वह स्टिय करने वाली तो जाधा देरी ना करें चलो फिर आज क्या मदूर्स वह दिखते हैं तो चलो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारे मम्मी का जो पेडरू में इसका जो गॉर्डूप था उसमें उन्होंने पार्टिशन लगा दिया है तो अब दोनों साइड में अब करने का जो रॉड होता है वहीं डाला है क्योंकि हम करने में कपडबे में जो प्रिफर एसफें करते कि जैसे हम फोल्ड करके रखते ना उसे प्रकार से मुझे और गनाईज अच्छा रहता है वाडरों मुझे ऐसा लगता है तो इसके लिए मैंने कोई भी रॉड इसमें नहीं दलवाया है तो आप देख सकते हो और यहाँ पर जो है ड्रेसिंग टेबल में भी आप देख सकते हैं पार्टिशन डाल दिया है बहुत ही अच्छा है और यह जो है बहुत ही स्मूध तरीक से ओपन और क्लोज होता है बहुत ही अच्छा मुझे लगा यह तो इसके हम देख सकते हैं वाइठ हमने जो हे चौप दाब है रोज गोल कलर के लगा है और बाकी सारी क्रॉकरी जो है वह वह भी रोस गोल्ड कलर में हमने बनाई है साइड का जो आप देख सकते हो यह पेंटरें उनिटेस के उपर का जो है रो लगना बाकि है नीचे ट्रॉलीं और आप देख सकते हो कि इसके उपर जो है आम ग्रेनेट बिठाने वाले मार्बल वो भी बिठाना बाकिये तो उसके बाद में पूरा लुक आपको दिखाने वाले कीचन का बहुत ही अच्छा लुक तैयार होने वाला है आप देख सकते हो यहां पे तो इनका फिनिशिंग व कि यह पीओपी हो चुका है हॉल में सिर्फ हम पीओपी कर रहे है तो यह पीओपी में कलर वगरा उन्होंने लगा दिया बीच में जो डिजाइन के है उसमें हमने ब्राउन कलर डाला है बाकि पूरा वाइट ही रखा है वाइट कलर से हमने रखा है इतना ही सिंपल एकशे इसका लुक आ रहा है जो आप देख सकते हैं इसका फिनीशिंग बाक्य है लाइट सेट करना बाक्य है तो यह मैं आपको दिखा रहे हूं. साइट से लाइट वगर लगा दिये Malaysia वाइट को चला करें दिखा रहे हूं आपको चालो करके कि कैसा लुक आ रहा है अभी light वगरा लगाना भाकी है यहां पर जो है आप देख सकते हूं यह main door के पीछे जो है दो हम ने storage बनाए है और ये जो हैं उपर के hanging lights लगा दिये हैं ये croccary unit है आप देख सकते हो और नीचे की तरफ आप देख सकते हूं कि जोती का हमने जो है कुक टॉप लिया है बहुत ही अच्छा ब्रैंड जूथी का इसके लाइफ टाइम काज की गारेंटी है आप यहां से जो है काज अगर खराब होती है तो आप बदल के ले सकते हो तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा इसके लिए मैंने जूथी का जो है ब्रैंड कुक अगरेंट लगा के लिए तो यह बहुत ही अच्छा लूग दे रहा है और वहार जो हैंगिंग लाइट हमने लगाई है एक रोकरी में हमने लाइट लगाई है नीचे आप देख सकते हैं जो हमारा कांटर है ब्रिक्फस्ट गूटर वहां पर नीचे के तरफ हमने लाइट लगाई है तो बहुत ही उबर के हमारा kitchen दिख रहा है यह open island kitchen है बहुत ही सुन्दर दिखता है यह kitchen अगर आपके पास क्रोकरे में अमने lights लगाई है नीचे का पैंटर यूनिट है इसमें पार्टिशन वगरा डालना वाकिया मितलब का आज का जो पार्टिशन होता है वह भी तक उसमें डाला नहीं है तो वह भी आ जाएगा एक दो दिन में तो यह सारी चीज़े यह सारा progress हुआ है हमारे लगा और आपको जरूर इसको सब्सक्राइब करने चानल को ताकि अपने वीडियो देख सकते हो तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि आज क्या क्या प्रोग्रेस हो है में सारी चीज़े अपके साथ शेय की हैं आपको पता है कि टीवी उनिट वगरा हो चुका है कैसा लग सब्सक्राइब हो जागे मैं मैंनेज करना मlliह का है रहता है जो किसस ब्सक्राइब और टीण को यहीज़े में लगड़े हो रहा है लेकिन प्लेकिन है क्योंकि मैंचे को बहूत क्या चाहिए एक होने वाला है कैसे हो रहा है क्या के चीज़ें हमें पचेस करने हैं तर प्रकार बाकी की सारे पैकेजिग उनक शुफ्टिंग उसके बाद वहाँ पे जाकर सामान लगाना बाकी बहुत सारी चीजे हैं और फिर हम पूजा भी करने वाले तो वह सारी चीजे कैसे होगा कैसे मैनेज होगा हमें आज ही डर लग रहा है यही चीज का तो सारी चीजें बहुत अच्छे से हो यही हम चाहते हैं तो इसके लिए बहुत ही शान तरीके से हम यह सारी चीजें हैंडल कर रहे तीन कर रहे हैं खर्चे का भी देख रहे हैं तो यह सारी चीज़ें देखने के लिए मिलने वाली तो फिर आपको आज का वीडियो कैसे लगा मुझे जरून कमें सेक्षन में बताना और मेरे चानल को लाइक शेजर सब्सक्राइब करना मत भूला तक लिए बाब बाई यह सब्सक्राइब नहीं